कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आज मैं आपको बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल वशीकरण टोटका बतलाऊंगा मेरे भक्तों। यह एक बार में करने से ही ये असर दिखा देता है। यह बहुत ही पावरफुल है, यह एक आजमाया गया टोटका है और यह कभी खाली वार नहीं जाता है। जिसके ऊपर यह वशीकरण टोटका कर दीजिएगा उसके ऊपर यह टोटका हमेशा के लिए रहेगा। वो हमेशा के लिए आपके प्यार में पागल हो जाएगी, दीवानी हो जाएगी। आप उसको जो बोलिएगा वह वही करेगी। इसका प्रयोग स्त्री और पुरुष दोनों को ही कर सकता है। यह एक आजमाया गया टोटका है मेरे भक्तों, और इस टोटका से अब तक बहुत सारे लोगों का काम हुआ है। आप भी कीजिए, अगर जहाँ भी दिक्कत हो समझने में तो आप नीचे कमेंट में कमेंट कीजिए, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। मेरे भक्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। तो आइए बतलाते हैं मेरे भक्तों, आपको इस टोटका को बुधवार के दिन, शुक्रवार के दिन या मंगलवार के दिन, तीनों में से किसी एक दिन करना है। सुबह में आपको स्नान कर लेना है। स्नान करने के बाद में आपको करना क्या है, जहाँ भी ये टोटका करे आपको क्या करना है, एक दीपक जला देना है आगे। दीपक जलाने के बाद में आपको करना क्या है, दो लवंग लेना है, फूल वाला लवंग होना चाहिए। उसमें अक्षत रखना, चावल थोड़ी सी मात्रा में, थोड़ी सी मात्रा में पीली सरसों जो होता है, पीला सरसों, उसको लेना है। यह वशीकरण के लिए बहुत ही पावरफुल चीज़ होता है, लवंग, अक्षत और पीला सरसों। और तीनों को जब एक बार मिला दिया जाता है और जिसके ऊपर वशीकरण किया जाता है उसके ऊपर कभी खाली वार नहीं जाता है, वो हमेशा हमेशा के लिए वश में हो जाती है। और उसके बाद में आप उसको जो बोलिएगा वह वही करेगी। अगर आप किसी को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं या आपका खोया हुआ प्यार है आप उसको पाना चाहते हैं तो इसका प्रयोग जरूर करें। पत्नी पत्नी के, पति पत्नी के बीच में जो झगड़ा होता है उसको भी कम कर सकते हैं इससे। तो आइए बतलाते हैं करना क्या है। मेरे भक्तों, इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा तभी समझ में आएगा, क्योंकि ये छोटी सी वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल के रख देगी। आप जिसको वश में करना चाहते हैं वो पल भर में आपके वश में हो जाएगी। तो मेरे भक्तों, आपको करना क्या है, दो लवंग लेना है। दोनों लवंग को आप अपने तकिए के नीचे रख करके सो जाए रात को, ठीक है। हम तीनों दिन जो बताए हैं तकिए के नीचे आपको रख करके सो जाना है। अगले दिन सुबह उठना है, नहा धोकर फ्रेश हो जाना है। अब अपने सामने क्या करना है, दीपक जला देना है। दीपक देसी घी के दिए जलाना है, ठीक है। या जो काला जो तिल होता है, तिल का तेल होता है, उसका आपको क्या करना है, दिया जलाना है। उसके बाद में आपको करना क्या, उसके सामने बैठ जाना है। दोनों लवंग को अपने सामने यहाँ पे अक्षत और सरसों में मिला देना है। और आपको क्या करना है, इस प्रकार से मिलाते हुए आपको क्या करना है, आपको इस मंत्र को पाँच सौ इक्यावन बार आपको पढ़ना है।
जैसे ही पाँच सौ इक्यावन बार पढ़ लीजिएगा और जैसे मैं बता दे रहा हूँ उसे कर लेते हैं, तो उसके अगले दिन से वो लड़की आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। मेरे भक्तों, ये एक आजमाया गया टोटका है, ये बहुत ही पावरफुल टोटका है और जिसने भी किया उसका सौ परसेंट वशीकरण हुआ है। तो आइए बतलाते हैं मेरे भक्तों वो कौन सा मंत्र है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। तो आइए बतलाते हैं मेरे भक्तों वो कौन सा मंत्र है। मंत्र इस प्रकार से, ध्यान से सुनिएगा। मंत्र में जहाँ पे अमुक आएगा, अमुक के जगह पे आपको उस लड़की का नाम लेना है जिसका आप वशीकरण कर रहे हैं, या उस पुरुष का नाम लेना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा मंत्र। ओम सर्वे मम वश्य कराए कामाख्या देवी वश्य अमुक मम वशम कुरु कुरु स्वाहा। ठीक है, अमुक के जगह पे लड़की का नाम लेना है या लड़का का नाम लेना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं। इसको क्या करना है, आपको पढ़ने के बाद में जैसे कि एक बार मंत्र पढ़ लिए, एक बार इस पर फूंक मार दिए, जैसे ही पाँच सौ इक्यावन बार हो जाएगा उसके बाद में आपको करना क्या है, इसको क्या करना है, दोनों लवंग को और क्या करना है, अक्षत को और सरसों को, एक लवंग को लेना है और थोड़ी सी मात्रा में अक्षत लेना है। इसको करना क्या है, किसी भी नीम के, जो नीम का पेड़ होता है या बबूल का जो पेड़ होता है, उसके नीचे आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, उसके नीचे इसको क्या करना है, ले जाकर थोड़ी सी मात्रा में और एक लवंग रख देना है। रखते समय लड़की का इक्कीस बार नाम लेना है, वहाँ पे फूंक मार देना है। और एक जो लवंग है, अक्षत है, इसको करना क्या है, किसी भी बहते हुए पानी में इसको बहा देना है। बहाते समय आपको लड़की का नाम इक्कीस बार लेना है। उसके अगले दिन से वो लड़की आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, तड़पने लगेगी आपके लिए, आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी, हर पल पल आपको याद करेगी, आपके बिना उसको चैन ही नहीं आएगी। मेरे भक्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। अगर आपको समझने में कहीं भी दिक्कत होता है तो आप नीचे कमेंट में कमेंट कीजिए, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे।